दोस्तों मैं राजी बंडे भूमी नंटेहन चैनल में आपका स्वाथ करता हूँ आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि सोचल मीडिया क्या है और सोचल मीडिया के फायदे और नुक्सन क्या हो सकते हैं दोस्तों तो आंगे बढ़ने से पहले मैं कहना चाहूंगा अगर आपको बताता हूँ कि सोचल मीडिया क्या है आज कल सोचल मीडिया बहुत ही फेमस है और इसके द्वारा बहुत सूचनाय प्रदान करना मनरजन करना से करना मुख रूप से सामिल है एक वर्चुल वर्ड बनाता है इस इंटेर्नेट के माद्याम से बहुत सकते हैं सभी लो यह संचार का एक बहुत अच्छा माद्याम है यह बहुत तेज करती से सूचनाओं को अदयान प्रदान करने में कर्मों को सिथ करता है और यह जो है इसमें हर छेतर में ख़बरें बहुत ही जल्दी पहुच जाती हैं दोस्तों सोचल मीडिया सक्रात्मग भूमिका अद्य क करता है जिसमें किसी विव्यक्ति संस्क्रतिक और रहनेतिक रूप से सरमध्य बना जा सकता है सोसल मीडिया के जरे कई विकासात्मा कार्य हुए हैं जिसके लहें तहर लोकतंत्र भी बहुत मजबूत हुआ है जिसमें किसी विदेश की अखंडता खंडता पंत्र कि असर भी देखा जाता है यहाँ पर बहुत ही गलत तरीफे से सोसल मीडिया में कुछ लोग गलत शूकनल टेजी कीमेसर फैलाते हैं जिसके करण हमारे समाज को बहुत असानी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचा जा सकता है सभी वर्गों के लिए जैसे सिच्छिद वर्ग यहां पर किसी भी विवकर किसी भी कॉंटेट को नहीं मिलता है दोस्तों तो इस तरह से सोचल मीडिया का प्रभाव आपको समझ में आ गया होगा मु